असलाम लेकुम विएर्स इस शौकतली सुखेरा एंड वेलकम तो स्टुडी पेंग आज का हमारा टॉपिक है मासलोज हिरार्की ओफ निड्स इसे पेश किया अबराहम हैरोल्ड मासलो ने अमेरिकन सैकलोजिस्ट थे वर्म अप्रिल 1st 1908 ब्रॉकलें नीव यर्क न उनिटे शेट इड़ जून 8 नीटे सेवंटी मैंलो पर्क चलिफोर्निया उनिटे स्टेस इनको फार्द आफ एंड एंड आफ एंड शेट्ट शेट्ट इनको फार्द अव्मेनिस्ट शेट्ट शे सैकलोजी भी कहा जाता है मास्लो हरार्की ओफ नीट्स इज एन आइडिया इन सैकलोजी पर उपोस्ट बाई अमेरिकन अबरहम मास्लो इन है नाइंटीन फोर्टी थ्री पेपर उस पेपर का नाम था अध्यूरी ओफ हुमेन मोटिवेशन इसके तूर हैं और फाइव स्टे इस थूरी के इताबिक है जब इनसान की कोई एक ज़रूरत पूरी हो जाती है तो अगली की तलाश शुरू कर देता है इस प्रेजर है इनको आप इजली याद रख सकते हैं पी एस एल पी एस एल एस लगा दिना साथ इसे पी एस एल इस भी पढ़ सकते हैं यह स्टेजर हैं पी पहली है फिजियालोजिकल नीड्स दूसरी सेफटी नीड्स तीसरी लव एंड बिलांगीं चौथी एस टीम और लास्ट सेल्फ एक्टॉलाइजेशन यह पी एस एल इस से इसली याद रह जाएगा इसके दो लेवल्स हैं लेवल वन बेसिक नीड्स और दूसरी है ग्रोथ नीड्स ग्रोथ नीड्स यह हैं सेफ एक्टॉलाइजेशन को कवर करती है और बेसिक नीड्स यह पहले वाली फोर हैं इनको बेसिक नीड्स कहते हैं और यह है सेल्फ एक्टॉलाइजेशन ग्रोथ नीड्स अब यह फिजियालोजिकल नीड्स कौन से हैं यह एर वाटर फूट शैल्टर स्लीप क्लॉथिंग रिप्रोडक्शन सेफ्टी ओज हैं पर्सनल सेकुरिटी, इंप्लियमेंट, रिसोर्सेज, हेल्फ, प्रोपर्टी लव और बिलांगिंग, फ्रेंड्शिप, इंटीमेसी, कुर्बत को कहते हैं फैमिली, सेंस ओफ, कुनेक्शन एस्टीम, रेस्पेक्ट, सेल्फ एस्टीम, स्टेटस, रिकोगनिशन, स्ट्रेंथ, फ्रीडम यह आ जाएगा एस्टीम नीड्स में लास्ट है, सेल्फ एक्चुलाइज़ेशन हायस्ट लोगल डिजार तो बिकम दा मोस्ट देट वन कैन बी यह है सेल्फ एक्चुलाइज़ेशन अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें थैंक यू वेरी मॉच अल्ला हाफिज फॉष्ष्ड़ेशन